यार आज इस वीडिए मैं आप लोग को करी 12 प्रिमियम सर्टिफिकेशन्स बताने वाला हूँ, प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन्स बताने वाला हूँ, जो कि आप फ्री में कर सकते हो। ये Google की तरफ से आप लोग को provide किये जाते हैं, इन courses को करने के बद आप job ready हो जाते हो, आसानी से आप लोग job ले सकते हो, क्योंकि 6 months के courses होते हैं, ऐसी skills आप लोग को सिखा दी जाते हैं, जिससे आप लोग professionally जाके experience आप लोग को मिल जाता है, आप काम कर सकते हो, job कर सकते हो, ऐ ऐसे तो 1000 और उपे के courses होते हैं, बट कुछ opportunities होती है, जिनकी help से आप लोग इन courses को free में कर सकते हो, इस type की वीडियो मैंने पहले भी आप लोग के बनाई है, अगर आप लोग इन चैनल को subscribe कर रखा होगा, तो आप लोग को पता भी होगा, बट ये वाली जो opportunity है, वो नई opportunity ह एली बार चैनल पर मैं आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ, तो अपने सभी college group में जरूर शेयर कर देना, तागी सभी बच्चे इस course में इंडोल कर ले, और professionals अगर आप job कर रहे हो, तो उनके साथ भी share कर देना भई, हर कोई upskill होना चाहता है आज के time पे, साथ ही साथ आ आप लोग telegram group भी join कर लो, क्योंकि अलग से कोई opportunity होती है, वो भी मैं आपको telegram पर बदाता हूँ, जैसे instagram से कैसे आप लोग पैसे कमा सकते हो, इसका एक free course है, उसका मैंने आज ही link share किया था, तो वो भी आप लोग join कर लोगे telegram group, link description में तो आप लोग का फायदा होने वाल है, तो मैं आपको complete offer बता देता हूँ, सबसे बहले तो एक question है, आप लोगों से कि आप कोई नई skill सीखना चाहते हो, क्या जिससे आप लोग job ready हो सको, अगर आपका answer yes है, तो भाई सुनो, Infosys springboard has the answer, we bring to you a wide range of google certification and professional specialization, technical as well as non-technical in partnership with Coursera, absolutely free of cost, यानि कि Coursera के साथ मिलके Infosys और Google ने आप लोगों के लिए कुछ premium professional certification को free of course provide कर रहे हैं, तो इसके लिए करना क्या होगा, हर कोई जानना चाहता होगा certified कैसे हो सकते हैं, तो certified होने के लिए बहुत simple process है, सबसे पहले आपको पता करना है कौन सा certification आप free में करना चाहते हो, कौन सा specialization करना चाहते हो, उसी के हिसाब से आप लोगो कुछ pre-request sites दिये गए हैं, कुछ free online course है, वो आप लोगो complete करने होते हैं, तब जाके आप लोग Google का certification free में कर सकते हो, एक चीज़स मैं बता दू, limited number of seats हैं, first come, first sir, basis हैं, जितनी जल्दी आप register कर लोगों को दुना फायदा है, एक ही certification आप free में कर सकते ह हो, अभी मैं आपको detail में process बता दूँगा, देखो यार अगर आप college student हो, तो आपको ज़रूर register होगा ना चाहिए, क्योंकि आने वाला time में आप लोगो certifications की professional skills की ज़रती होगी, अगर आप अभी job कर रहे हो working professionals हो, तो भी मैं आपको कहूँगा कि आप लोग in courses में enroll कर लो, क online MBA करना चाहते हो, online BTEC करना चाहते हो, BCA करना चाहते हो, तो एक free platform और मैं आप लोग को बता दे चाहूं, जिसका नाम है college जुद्धा, इस platform पर आप लोग 100 प्लस top universities को एक single click में compare कर सकते हो, यहाँ पर AI power dean का tool है, जिससे 2 मिनिट में आप लोग यहाँ पर top universities को compare कर सकते हो, क कुछ basic से questions का आपको answer करना है, उसका unlimited यहाँ पर जितने भी universities इंडिया में आप लोग को MBA degree करा रहे हैं या फिर जो भी degree आप करना चाहते हो, सारी list आप लोग के सामने आ जाती है, अब add to compare पर करके, click आप लोग directly किनी तीन universities को compare कर सकते हो, उनके fees के हिसाब से, approvals के हिसाब स से, syllabus के हिसाब से, placement के हिसाब से, complete comparison आप लोग को देखने को मिल जाएगा, unbiased comparison, प्लस यहाँ पर आप लोग इनके career counselor से भी connect कर सकते हो, जो कि right guidance आप लोग को दे देंगे, प्लस college विद्या आप लोग को, बिल्कुल जब आप लोग को college में entry मिलती है, placement नहीं लगती, तब आपको support करता है, free of course, आप से कोई पैसा नहीं लेता, college विद्या तो इस platform का भी आप यूज कर सकते हो, अगर आप online degree सर्च कर रहे हैं तो, बात करते हैं जो बच्चे Google के certification को free में करना चाहते हैं, उनको क्या करना होगा, क्या prerequisites हैं आप लोग के लिए, तो देखो अगर Google क certifications को आप free में करना चाहते हो, तो पहले मैं आप लोग को certification बता देता हूँ, यहाँ पे चलो मैं पहले आप लोग को prerequisites से बता देता हूँ, तो देखो यार, आप लोग को अगर sport अपना reserve करना है, तो यहाँ पे आप लोग को prerequisites करना होगा complete, click here to prerequisites इस तरीके का, उसके आप लोग अपने support, sport यहाँ पे complete कर सकते हो, reserve your sport का option आएगा, limited sports available, सबसे पहले हम बात करते हैं, कौन-कौन से Google के certifications होते हैं, जिनसे आप लोग in future upskill भी हो सकते हो, और एक अच्छी गंबनी में आप लोग की job लग जाएगी, तो देखो Google के करीब 5 certifications है, जो official certification है, जिसे project management का यह पहला certification है, project management, Google project management, professional certificate, Google का यह course है, professionally, और beginning level का यह course है, करीब 6 months में आप लोग इस course को complete कर सकते हो, outcome की बात करें, तो course को जोब आप complete कर लोगे, तो आप लोग के पास assist skill होगी, जिससे आप लोग जोब रेडियो, उसके professional level की training आपको Google से मिलती है, प्लस आप लोग को employer recognize certificate भी मिलता है Google से, जिससे आप लोग को job लेने में आसानी होती है, अभी तक 12 लाग तो already बच्चे enroll कर चुके हैं, पैसे देके, तो directly वैसे हो तो यह course, professional course है, पैसे देने में भी कोई बूरी चीज नहीं है, बिद अगर आपको free में मिल रहा है, तो free में आप लोग को फाय UX designing professional certificate course है, इसके भी 4.8 rating है और 8 लाग लोग के अल्रेडी इंडोल कर चुके हैं, फॉर्थ नमबरा कोर्स है Google IT professional certificate, इसमें करीब 13 लाग already students इंडोल कर चुके हैं, फिफ्थ नमबरा कोर्स है आप लोग के लिए Google IT automation with Python professional certificate, इसमें भी करीब 6 लाग already course में इंडोल कर चुके हैं इन courses के direct link भी मैं आपको description box में दे दूँआ, जिससे आप लोग खुझ से इन courses को verify कर सकते हो और check out कर सकते हो, अगर आपको course अच्छा लगता है तो आप लोग इनकी pricing वेगरा भी देख सकते हो, अगर आप purchase करना चाहते हो, तो directly purchase भी कर सकते हो, आप लोग क्योंकि content काफी best ह अगर आप 100% free में करना चाहते हो, तो इस video को आगे आप लोग देखते रही है, मैं आप लोग को अभी process बता रहा हूँ, tech specialization के करीब 5 courses हैं, जो कि professional courses हम लोग कह सकते हैं, इसके लागा non-tech specialization के भी 2 courses है, इन total मिला के करी 12 courses हैं, जो कि आप लोग को provide किये जा रहे हैं, main तो ये गूगल के certification है, जो कि 5 गूगल के certification आपको free में provide किये जा रहे हैं, बागे इन में से भी अगर आप कोई specialization करना चाहते हो, तो भी आप लोग इन में से specialization को free of course कर सकते हो, अब बात करते हैं कैसे कर सकते हो, गूगल के certification को free में कैसे ले सकते हो, तो जैसे मैंने आप पर आपको क्लिक करना है उसके आपको Infosys platform पर अपना अकाउंट बना लेना है free of course बना लोगे उसके आप लोग के सामने प्री रिक्योसाइट नाम से free course open होगा इस ट्राइप का आप लोग को एक course दिखाई देगा इस course को आपको start करना होगा course जब आप जैसे big data analytics के लिए इस टाइप का prerequisites course start पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे कुछ video lectures आप लोग को सामने open हो जाएंगी यह video lectures आप लोग को एक एक करके देखनी है सारी video lectures जब आप देख लोगे watch out कर लोगे एक test होगा लास्ट में इस तरीके का 10 mcq based questions का test होगा इस test में आप लोग को करीब 70% score करना होता है एक नहीं दो बार नहीं unlimited बार आप try कर सकते हो तो एक दो बार में आसानी से आप लोग का यह test भी निगल जाएगा तो आप देख सकते हो मैंने 88% score किया है यहाँ पे score करने का इस course का भी certificate अलग से मिलने वाला है जो आप लोग यह course complete करोगे techniques for big data analytics जो की infosys platform पर है तो basically यह जो courses prerequisites रखी गई है यह इसलिए रखी गई है ताकि बच्चे seriously in courses में जो बच्चे google का certification करना चाहते हैं वो बच्चे serious से हैं इस course को करने के लिए तभी वो इस free course को भी करेंगे तो इसलिए यहाँ पर infosys की तरफ से guideline दी गई है तो यहाँ पर course completion certificate infosys का भी आपको मिल जाता है अगर आप लोग का selection होता है इस course को complete prerequisites को अगर आप complete करते हो तो आप लोग के सामने एक option आएगा इस तरीके का reserve your support limited slots available यह जब option यहाँ पर आपको दिखाई देने लग जाएगा उस time पर आप लोग अपना sport यहाँ पर reserve कर सकते हो और Google के certification को free में आप लोग कर पाओगे तो यह बिल्कुल simple process है भाई पहले आपको free course complete करने है जब आप free course complete कर लोगे तो Google का जो इस वीडियो को support मिले thank you for watching